एक जंगल के गुफा में दो मित्र, एक टाइगर और एक लायन रहने लगे ये दोनों इतने चोटे थे कि इन दोनों को खुद को नहीं पता था कि ये दोनों अलग अलग प्रजाती के है और इन प्रजातीयों के दो अनिमल्स फ्रेंट्स नहीं बन सकते ये दोनों वैसा ही शांती वातावरन में बड़े हुगे एक बार अचानक ये दोनों मित्र के बीच अर्गुमेंट शुरू हुआ लायन कह रहा था कि पूर्निमा के पहले ज़्यादा ठंडी आएगा ना करते हुए पास में ही जंगल में रहने वाले एक सादू से कौन सही है पूछने गए थे सादू ये दोनों का समवा सुनकर कहा कि ठंड कभी भी हो सकता है पूर्निमा के पहले या अमावासय के पहले क्योंकि ठंड हवा के उपर आधारित है अगर आजुबाजु आतावरन में ठंडी हवा है तो हमें ठंड लगेगा ठंडी हवा अमावासय या पौर्नमी पर आधारित नहीं है इस तरह आप दोनों सही ही है कहा लाइफ में इंपॉर्टन्ट ये है कि जगड़ा या कनफलिक्ट के बिना अपने फ्रेंड्स के साथ रहना लेकिन कौन सही कौन गलत प्रू करने से लाइफ में हैपिनेस नहीं मिलेगा अगर मिला तो भी वो हैपिनेस उस पल या दिन तक ही रहेगा कनफ्लिक्ट के बिना जीने से जो हैपिनेस मिलता है वो जिन्दगी भर रहता है और अपनों को साथ रखता है बचपन में हमको इगो या डिफरेंसेस नहीं पता होने के कारण सब फ्रेंट्स ही होते है लेकिन बड़ा होते हुए अपने में जो इगो डेवलप होता है जिसके कारण अपने आपको ज़्यादा दिखाने की या डॉमिनेट करने की कोशिश में कई लोग दुश्मन बन जाते हैं और दूसरों को डॉमिनेट करने से कोई फाइदा नहीं होता See you again with a new topic in Global Encyclopedia Till then take care and have a nice day